हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों Lekhpal की परीक्षा तिथि को लेकर, क्योंकि इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के सवाल आ रहे हैं, लगातार कमेंट आ रहे हैं और एक कन्फ्यूज़न की स्थिति बन गई है। बात करेंगे लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं की जो लगातार टल रही है। सीटेट का नोटिफिकेशन जारी हो गया है, TGT PGT के संबंध में बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस जारी हो गई है। एक एक करके सभी अपडेट कवर करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना। बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग PET 2022 की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। पूरी दोस्तों संपूर्ण गाइड बुक आ गई है पेट के लिए और UPSSSC के लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर पूरा सिलेबस इस बुक से आप पढ़ सकते हैं। सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी गई हैं। तो दोस्तों संपूर्ण गाइड बुक तो चक्षु प्रकाशन की आ ही गई है पेट के लिए, साथ ही साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी आ गया है जिससे आप अपनी परीक्षा में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। यदि आपको ये किताबें खरीदनी है ऑनलाइन तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ ही साथ ये बुक्स ऑफलाइन मार्केट में भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से कल 15 जुलाई को देर शाम ये नोटिस जारी हुआ और यहाँ पर दोस्तों लोक सेवा आयोग की एक परीक्षा थी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 24 जुलाई को एग्ज़ाम होना था और इस एग्ज़ाम को स्थगित कर दिया गया है अपरिहार्य कारण बताकर। ये एग्ज़ाम अब दोबारा से 4 अगस्त को कराया जाएगा। परीक्षा था ये स्टाफ नर्स पुरुष का 2017 पुनर्विज्ञापन वर्ष 2022 की मुख्य लिखित परीक्षा 24 जुलाई को होनी थी, लेकिन अब ये नहीं हो पाएगी। लगातार एक के बाद एक परीक्षाएं स्थगित हो रही हैं और इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। कांवड़ यात्रा है, अग्निवीर की परीक्षा है, तो एक कारण नहीं है जिसकी वजह से ये परीक्षाएं टल रही हैं। 24 जुलाई को ही Lekhpal की मुख्य परीक्षा होनी है और इसको लेकर भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न बना हुआ है। अभी तक ना एडमिट कार्ड आया है और ना ही परीक्षा स्थगित होने की नोटिस आई है। कल मैंने आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि Lekhpal परीक्षा 24 जुलाई को नहीं होगी और इसी के संबंध में दोस्तों आज भी अपडेट निकल कर आ रही है कि परीक्षा 24 जुलाई को होना बहुत ही मुश्किल है। ये एग्ज़ाम टलने वाला है। ये कब होगा इसको लेकर अभी थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। चांसेस ज़्यादा हैं कि 31 जुलाई को ही दोबारा से इस एग्ज़ाम को करा लिया जाए। तो काफ़ी छात्र ये कह रहे थे कि हम पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, पढ़ाई हमारा डिस्टर्ब हो रहा है, 24 जुलाई को एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। आपको इस बात से कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए कि एग्ज़ाम 24 जुलाई को होगा या नहीं होगा। आप लगातार अपनी पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि 24 जुलाई को ना होकर ये परीक्षा सिर्फ एक सप्ताह आगे ही बढ़ने वाली है। तो 31 जुलाई को यदि एग्ज़ाम आपका होता है तो फिर आप इधर एक दो दिन चार दिन क्यों अपना बर्बाद कर रहे हैं। लगातार पढ़ाई करिए। ऐसा तो है नहीं कि अब दो चार छः महीने के बाद ये एग्ज़ाम होगा। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि जब तक ऑफिशियल नोटिस ना आ जाए आप किसी के भी बात का विश्वास ना करें, लेकिन जहां तक मेरा मानना है एग्ज़ाम आपका टलने वाला है और एक सप्ताह से दो सप्ताह आगे ही ये परीक्षा बढ़ेगा। ज़्यादा चांसेस यही हैं कि 31 जुलाई को ही ये एग्ज़ाम दोबारा से करा लिया जाए और आज इस संबंध में आपको नोटिस भी देखने को मिल सकता है। अगली अपडेट है CTET नोटिफिकेशन के संबंध में सीटेट के लिए नोटिस जारी कर दिया है सीबीएसई ने। एग्ज़ाम आपका दिसंबर में होने जा रहा है, तो एक शॉर्ट नोटिस के जरिए सीबीएसई ने बता दिया कि एग्ज़ाम दिसंबर में होगा, ये एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा। फॉर्म भरने की फ़ी वगैरह भी आ गई है। सोलहवां संस्करण ये होगा, बीस भाषाओं में ये एग्ज़ाम आयोजित कराया जाएगा। जल्द ही डिटेल नोटिफिकेशन आएगा, तब पता चलेगा कि कब से कब तक आवेदन होंगे और भी जो दूसरी सारी चीज़ें हैं, योग्यता वगैरह, एग्ज़ाम का पैटर्न, ये जल्द ही बताया जाएगा। हालांकि कुछ बदलाव इसमें नहीं होने जा रहा है, पहले जो पैटर्न था, पहले जो योग्यता थी, वही इस बार भी रहेगी। बहुत ही जल्द विज्ञापन भी देखने को मिलेगा, क्योंकि दिसंबर में परीक्षा करानी है, तो उस हिसाब से इसी माह के लास्ट तक नोटिफिकेशन आपका आ जाना चाहिए। और आज की लास्ट अपडेट है Tgt PGT भर्ती से संबंधित। कल दोस्तों उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने ये नोटिस जारी किया और इसमें उन्होंने बता दिया कि अब फॉर्म की लास्ट डेट नहीं बढ़ने वाली है। आज है 16 जुलाई और आज फॉर्म सबमिशन की लास्ट डेट है। आज के बाद आपके फॉर्म सबमिट नहीं होंगे। इस नोटिस में बताया चयन बोर्ड ने कि हमने स्पष्ट बताया था 9 जून वाले नोटिफिकेशन में कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, क्या सबमिट करना है और क्या लास्ट डेट है। और एक बार ऑलरेडी एक सप्ताह के लास्ट डेट बढ़ाया जा चुका है, पर्याप्त समय दिया गया है अभ्यर्थियों को फॉर्म भरने के लिए, अब लास्ट डेट नहीं बढ़ेगा। और जिन अभ्यर्थियों के फ़ी पेमेंट में इशू आ रहा है उनको 13 जुलाई तक अपना फ़ी पेमेंट कर लेना था। और यदि इस तरह का एरर मैसेज आ रहा था, you entered bank name transaction number ID वगैरह जो मिसमैच हो रहा था, तो यदि पेमेंट आपका फेल हो रहा है तो दोबारा से फ़ी पेमेंट करना था 13 जुलाई तक। और जिनका फ़ी पेमेंट सक्सेसफुल हो गया था उन्हें अपने फॉर्म को सबमिट करना था। तो अब 13 जुलाई के बाद कोई भी नया फ़ी पेमेंट नहीं होगा। ये भी बताया चयन बोर्ड ने कि ऑनलाइन आवेदन संबंधी संपूर्ण कार्रवाई एनआईसी के ई परीक्षा पोर्टल के माध्यम से संचालित है। चयन बोर्ड द्वारा इसमें किसी भी प्रकार की ऑफलाइन कार्रवाई संभव नहीं है। तो फ़ी पेमेंट या फाइनल फॉर्म सबमिशन या आवेदन चयन बोर्ड नहीं करेगा, ना ही आप वहां पर ऑफलाइन अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। जो होना है ऑनलाइन ही होना है और एनआईसी के थ्रू होना है, इसमें चयन बोर्ड का कुछ खास हस्तक्षेप नहीं है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें चयन बोर्ड ने क्लियर कर दी हैं कि अब लास्ट डेट नहीं बढ़ेगा और आप लोग अपनी परीक्षा की तैयारी करिए। एग्जाम सेंटर्स पर भी काम शुरू हो गया है, जल्दी परीक्षा भी कराए जाने की तैयारी चल रही है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.